Good morning students. Today, today we are going to learn chapter 1 Growing Plants. जैसा कि पिछले क्लास में हम लोग पढ़ चुके हैं मोनोकॉट प्लांट क्या है, उनके एग्जाम्पल्स क्या हैं, डाइकट प्लांट्स क्या हैं, उनके एग्जाम्पल्स क्या हैं। Today our topic is germination and and seed dispersal and various ways of seed dispersal. Germination मतलब क्या होता है? अंकुरन। जब भी किसी बीज से नए पौधे का विकास होता है उसे हम जर्मिनेशन करते हैं, यानी अंकुरन। The process by which a seed produces a baby plant और सीडलिंग इज कॉल्ड जर्मिनेशन. वो प्रक्रिया जिससे बीज एक नए पौधे का निर्माण करता है उसे हम क्या कहते हैं? जर्मिनेशन, अंकुरन। The following pictures illustrate different stages of germination. नीचे दिए गए पिक्चर में दर्शाया गया है विभिन्न अवस्था अंकुरन के। जैसा कि फिगर में देख रहे हैं, पहला स्टेज में क्या है, एक सीड है, उसमें से एक एम्ब्रॉय है और ये सीड कोट है। दूसरा स्टेज में क्या होता है, धीरे धीरे वो क्या होता है, वो एम्ब्रॉय में से बेबी प्लांट सीड को तोड़ते हुए एक नन्हा पौधा निकलता है। थर्ड स्टेज में क्या है, the baby plant first develops the root. इसमें से क्या होता है, जड़ निकल आ रहा है, ये ये क्या है, रूट है उसका, और ये शूट है, ये ऊपर का पार्ट क्या है, शूट। शूट हम ये समझते हैं, यहाँ ऊपर का जो भी पार्ट हुआ, स्टेम, लीफ, ये सब क्या होता है, शूट कहलाता है। और यहाँ पे देखिए कॉटिलिडॉन्स है, the shoot develops into stem and leaf. ये शूट क्या हुआ, ये जो शूट निकल रहा है ये डेवलप्स हो रहा है स्टेम में और पत्ते में। फिर क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, जब ये नन्हा पौधा का विकास होता है तो इसमें पत्तियां निकल जाती हैं और कॉटिलिडॉन्स, यहाँ पे कॉटिलिडॉन दिख रहा है आपको, ये गायब हो जाता है। In the early stage of germination the seed gets food from cotyledons. प्राथमिक अवस्था में क्या होता है, भोजन कहाँ से मिलता है बीज को, कॉटिलिडॉन से। After the food stored in the cotyledons is used up, the seedling develops leaves which starts to prepare their food. Cotyledons में जब भोजन जमा किया हुआ समाप्त हो जाता है तो क्या होता है, नन्हा पौधा विकसित होता है, उसमें से पत्तियां निकलती हैं जो भोजन पौधे के लिए तैयार करती हैं।
Soil plays a very important role in the development of the plant. मिट्टी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है पौधे के विकास के लिए। The seedling absorb water and nutrients from the soil with the help of its roots and develops into a plant. Seedling को क्या कहते हैं? बेबी प्लांट कहते हैं, जो क्या करता है? पानी और पोषक तत्व को मिट्टी से सोख लेता है जड़ की मदद से और पौधे में विकसित हो जाता है। It also gets air through pores in the soil. यह मिट्टी में छिद्रों के माध्यम से भी हवा प्राप्त करता है। Seed dispersal. Seed seed dispersal मतलब क्या होता है? बीज का बिखराव। कैसे होता है बीज का बिखराव, हम लोग समझते हैं। The process of scattering seeds away from the mother plant is called dispersal. वो प्रक्रिया जिसमें बीज अपने मदर प्लांट से दूर बिखर कर चले जाते हैं उसे बीज का बिखराव कहते हैं। मदर प्लांट मतलब होता है बीज जहाँ जिस पौधे से निकलते हैं उसे इनका बिखराव काफ़ी दूर हो जाता है। अब हम लोग समझते हैं बिखराव क्यों ज़रूरी है। Dispersal is necessary for the better growth of a plant. बीज का बिखराव ज़रूरी होता है पौधे के लिए अच्छे विकास होने के लिए। If all the seeds fall near the mother plant and start germinating there, they would not get enough light, water and space to grow. अगर सभी बीज अपने मदर प्लांट के पास गिरते हैं और अंकुरित होते हैं तो उन्हें उचित मात्रा में रोशनी, पानी और जगह नहीं मिलेगा बढ़ने के लिए। इसे हम ऐसे समझते हैं जैसा कि यहाँ पे देखें स्टेजेस ऑफ जर्मिनेशन में कि बीज से निकल के एक पौधा का निर्माण हुआ है और फिर इसी पौधे में से अगर बीज काफ़ी गिर जाए एक जगह पे तो यहाँ पे इनको उचित मात्रा में हवा, पानी और जगह नहीं मिलेगा बढ़ने के लिए, इसीलिए उनका बिखराव जरूरी होता है। Seeds can be dispersed through various agents like animals, wind, water और एक्सप्लोजन।
बीज का बिखराव कैसे होता है? बहुत से एजेंट्स के द्वारा, जैसे कि जानवर हो गए, हवा हो गए, पानी हो गए और एक्सप्लोजन। एक्सप्लोजन विस्फोट, विस्फोट से यहाँ पे समझते हैं। जैसा कि यहाँ पर देख रहे हैं, ये मटर का पौधा है, वो जब पक जाता है तो खुद अपने वो बस्ट करके फोड़ते हुए निकल जाता है। इसी को एक्सप्लोजन कहते हैं। अब हम लोग समझते हैं various ways of seed dispersal. पहला है seed dispersal by animals. Animals eat some fruits and throw away the seeds which grow into new plants. Many seeds cannot be digested by animals and birds and remain indigested in their stomach. These seeds are dispersed to far area through their droppings. कुछ जानवर कुछ फल खा के उसके बीज को इधर उधर फेंक देते हैं, जो कि नए पौधे में विकसित हो जाता है। और बहुत से बीज जानवर के द्वारा नहीं पचाए जाते हैं और अपच हो जाते हैं उनके पेट में। तब वे बीज कैसे फैलते हैं? उनके मल द्वारा निकल के बाहर आ जाते हैं। जैसा कि देख रहे हैं, काफ़ी सारे जानवर हैं जो बीज को खा के इधर उधर फेंक देते हैं। इससे बीज का बिखराव होता है। Seeds of certain plants like cocklebur, tiger nail and spear grass have hooks, stiff hair on or spines which get stuck with the fur of animals and are dispersed at other places. पौधे का बहुत सारा बीज जैसे कि कोकलीबर हो गया, टाइगर नेल हो गया और स्पीयर ग्रास, ये क्या है, इसमें हुक्स होते हैं, स्टिफ होते हैं। और जैसा कि कांटेदार निकला हुआ देख रहे हैं यहाँ पर, जो कि जानवर के साथ उनके, उनके रोए में चिपक जाता है और एक जगह से दूसरे जगह उनका बिखराव हो जाता है। सीड डिस्पर्सल बाय विंड, दूसरा तरीका होता है बीज का बिखराव हवा के द्वारा। Seeds of some plants like dandelion, sycamore and cotton are very light. Such plants have wings and hair on their seeds. These wings help the seeds to blow with wind. कुछ पौधे के बीज जैसा कि डेंडेलियन, साइको मोर एंड और कपास के जो होते हैं बहुत हल्के होते हैं। उन, उन पौधों के अंदर विंग्स होता है और हेयर होता है उनके बीच पर, पंख और बाल। ये पंख क्या करते हैं? मदद करते हैं बीज को हवा हवा में उड़ने के लिए। जैसा कि फिगर में देख रहे हैं, sycamore, dandelion seeds, cotton seeds. हम लोग समझते हैं सीड डिस्पर्सल बाय वाटर। बीज का बिखराव कैसे होता है? पानी के द्वारा। कैसे होता है? Many plant such as coconut, lotus etcetera disperse their seeds through water. Seeds of such plants are spongy और have fibrous covering which help them to float on water. For example, coconut has fibrous covering while seeds of lotus are spongy. बहुत से पौधे जैसा कि नारियल हो गए, कमल हो गए इत्यादि क्या करते हैं? अपने बीज का बिखराव पानी के द्वारा करते हैं। इस तरह के पौधे के बीज काफ़ी स्पॉन्जी होते हैं और रेशेदार होते हैं। उनका कवरिंग रेशेदार होता है, जिस जो मदद करता है उन्हें पानी में तैरने के लिए। जैसा कि एग्जांपल में देख रहे हैं, कोकोनट के पास है फाइब्रस कवरिंग है, रेशेदार कवरिंग, और लोटस में है, लोटस के पास क्या है? स्पंजी सीड्स है। सीड डिस्पर्सल बाय एक्सप्लोजन। बीज का बिखराव कैसे होता है? विस्फोट के द्वारा। विस्फोट करने से मतलब हुआ यहाँ पे, जैसा कि समझते हैं, fruits of some plants like pea, bean and poppy burst open when they are ripe, scattering the seeds in all directions. This method of seed dispersal is called explosion. कुछ पौधे जैसा कि मटर हो गए, बीन हो गए और पॉपी क्या करते हैं कि फल क्या करते हैं को फोड़ते हुए निकलते हैं ऊपर की तरफ जब वे पक जाते हैं और बिखराव करते हैं बीज का सभी दिशाओं में। इसे, इस मेथड को क्या बोलते हैं? बीज का बिखराव। बीज का जो बिखराव होता है उसे बीज का विस्फोट कहते हैं। जैसा कि हम फिगर में देख रहे हैं, ये जब पक जाते हैं तो ये फोड़ के निकल जाते हैं।